है कि है है कि थूड़ तो आज हम बात करते हैं एक स्प्रिशन के बारे में यह जो पीजिए यह वारा फूशन नॉबर है थर्टी इससे पहले वह जूशन करवा चुक हो आपको वी जो पिर से एक इस पर बेस्ट है एक हमने टॉपिक पढ़ाता है इससे पहले square passing through a circle तो आए आज हम discussion के बारे में बात करता है यहां में question दिया है show that that two circles यह दो circle है हमारे पास यह वाला और यह वाला दो circle है हमारे पास lie on the same sphere and find its equation यहां में prove करना है कि यह दोनों circle जो है यह एक ही square पर lie करता है lie on the same sphere यानि दोनों एक ही square पर lie करता है and find its equation और हमें उस square की equation निकान नहीं है तो आप solution को देखें देरे देर solution मैं जब इसको solve करता जाओंगा आपको चीज़े समझे आते जाहिए तो हमारे पास यहां दो circle है तो वो circle क्या है गिवर एक्वेशन आफ circles तो यहां पहले circle की equation क्या है यहां से ने 2 से डिवाइड कर रहा हूं पूरी equation को x square plus y square plus z square plus 4x minus 13 by 2y plus 17 by 2z minus 17 by 2 बराबर 0 यह तो होगे square की equation plane की equation क्या है 2x plus y minus 3z plus 1 बराबर 0 यह square की equation में हैं 2 x square plus y square plus z square यह x square plus y square plus z square का coefficient क्या था 2 तो square की equation को मैंने 2 से डिवाइड कर दिया तो यह आगी square की equation plane की equation क्या है 2x plus y minus region बराबर यह तो यह तो यह आगी एक सर्थिक यह तो क्या है given equation of circle sphere and plane थी equation को साथ मेरे की तो इसको रिप्रेजेंट करती है circle को तो यह हो गया first circle and दूसरा सर्किल है x square plus y square plus z square plus 3x minus 4y plus 3z बराबर 0 तो हमारे पास यह तो सर्किल है पहला सर्किल यह है दूसरा सर्किल यह है यह पूरी equation जो है दोनों equation मिलाकर की circle को रिप्रेजेंट करती है पहले मैं बता चुका हूँ तो अब हम बात करते हैं किसकी sphere की तो पहले में sphere की equation इकना लोगा वो इसका क्या होगा circle 1 से पास आउट होगा तो हम इसकी बात करते है equation of sphere passing through the circle 1 is by circle 1 से pass out होने वादे sphere की equation क्या होगी by अगर s बराबर 0 और p बराबर 0 s क्या है s बराबर 0 स्पेर है p बराबर 0 एक plane की equation है यह दोनों किसको represent करते हैं एक circle को तो इस circle से pass out वादे equation क्या होती है s प्लस नम्दा p बराबर 0 तो यहाँ s ये रहा p ये रहा तो किस circle से pass out वादे रिस्टर की equation क्या होगी x square plus y square plus z square plus 4x minus 13 by 2y plus 17 by 2z minus 17 by 2 यह तो हो गया s plus lambda तो lambda p 2x plus y minus 3z plus 1 बराबर 0 यहां मैं लैम्डा की जगे क्या लेडिता हूं lambda 1 तो यह आगे है तो यह आगे है कि square यह square circle 1 से pass out होता है हम क्या दरेंगे यह जो square है square की equation को तोड़ा modify करने है तो x square plus y square plus z square plus यहाँ पर x का जो coefficient है वो क्या है 4 यहाँ पर x का coefficient क्या है 2 lambda 1 x को बाद आमन ले लिया plus यहाँ पर y का coefficient है minus 13 by 2 यहाँ पर y का coefficient है 1 को lambda 1 आ जाएगा और y बाद आ जाएगा तर नहाँ पर plus यहाँ जेड़ का coefficient है 17 by 2 यहाँ जेड़ का coefficient है minus 3 तो minus 3 lambda 1 हो जाएगा z बाद आगे फोर्म यहाँ constant value है minus 17 by 2 यहाँ constant value है lambda 1 बराबर में आगे है G हो तो इसको equation 3 ना दे करके में इसको equation 3 दे हो तो यह equation 3 क्या है एक square की equation है यह square कहां से पाद साव होता है circle 1 से अब हम निकाहते है वापस से again equation पासिंग त्रूप तूप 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 अब हम circle 2 से पास आउप होने वाले x फिर की equation निकाहना चाहते है तो उसकी equation भी क्या होगी है s plus lambda p जहां s क्या है x square plus y square plus z square plus 3x minus 4y plus 3z plus lambda p तो lambda p पी के वह जो है x minus y plus 2z minus 4 बराबर 0 तो यहां मैंने lambda 1 लिया था तो यहां lambda की जीए कि कहले लेता हूँ lambda 2 इस equation को फुटब modify कर लेता है तो x square plus y square plus z square plus x को मैं common देना हूँ है तो यहां से x का coefficient है 3 x का coefficient है वह नमड़ 2 तो lambda 2 x प्लस y यहां y का coefficient है minus 4 y यहां y का coefficient है minus लेंम्र 2 y plus yиться का coefficient है 3 yиться का coefficient है 2 lambda 2 y यहां pues सब्सक्राइब करें तो यहां हमें प्रूप करना था कि शो दैट टू सब्सक्राइब लाइब ऑन दसे इस्पेर तो इस तो इस तो यहां अमेरे पास दो सब्सक्राइब का था किन दोनों से टाव्ट प्रूप करना है कि इन दूनों सब्सक्राइब लएी है यह और यह मपन कीज़ान होगी जब एक्वेशन नमबर 3 और एक्वेशन नमबर 4 क्या हो तो यह सेम प्रफ होंगी जब आप इनके कॉफिशेंट्स को कंपेर करें तो देखिए देखिए लिवा जब करेंगान देखिए टेखिए और इनके करेंगा तो यह से आप फित 10 क्या हो च्वेशन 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 च्वेशनार इनके काव आग श्तिर और are same for some values of lambda 1 and lambda 2. तो भई, ये दोनों स्फेर, ये दोनों सर्कित एकी स्फेर पर लाइक अब करेंगे जब रेक्रीक्वेशन नूमर 3 और एक्रीक्रीशन नूमर 4 शेर अगी समती है कि समें में किंद और मैंद करेंगेन आज होकिसे गशुथों करेंगे है कि अधार ज जब फ हुषितार आई थाफिचरण द घ kalks येद दो रबाद इस ती और विग्ए क्या करेंगे इक बीशन नंबर 3 और एक बीशन अपर 4 में एक जैसी जो टांप्स में उनकी कॉफिश्ट्ट्स को पाँब्यार करेंगे नाय को जासे एकस वाइज जाड़े की कॉफिश्ट्स को हम खंब्यार कर देंगे और बॉंस्टैंट वर्य इसको compare करेंगे तो चलिए compare करते हैं तो जब मैंने compare किया compare करने पर x का coefficient क्या equation number 3 में 4 plus 2 lambda 1 और यहां 4 में x का coefficient क्या है 3 plus lambda 2 भाई हमें ये 2 भी तो करना है कि जोनल स्केट सेम होने चाहिए सेम कब होने जब हम प्रफिशन को compare करेंगे तो यहां पर 4 plus 2 lambda 1 बरादर इसके आगे 3 plus lambda 2 दूसरा semicolon लगा देते हैं यहां पर semicolon लगा दिया y का coefficient यहां पर minus 13 by 2 plus lambda 1 बरादर यहां पर y का coefficient है minus 4 minus lambda 2 semicolon लगा दिया z का coefficient है 17 by 2 minus 3 lambda 1 बरादर यहां z का coefficient है 3 plus 2 lambda 2 और बात की बच्ची constant value तो यहां end करके लिए देते हैं यहां constant value है minus 17 by 2 plus lambda 1 यह constant value है minus 17 by 2 plus lambda 1 और यहां constant value है बरादर में minus 4 lambda 2 तो जाएड सी बात है lambda 1 और lambda 2 की value निकालना चाहते हैं तो lambda 1 और lambda 2 की value क्यासे निकलेगी भई आपने पढ़ाओंगा linear equation in 2 variable तो यहां 2 unknown variable से lambda 1 और lambda 2 इनको solve बनी के लिए हमें 2 equation चाहिए पर यहां तो 4 equation है तो आराम से solve हो जाएगा कोई भी 2 equation निकलेगे आप solve कीजिए lambda 1 और lambda 2 की value आजाएगी छोटी classes में आप करते दे तो हम यहां जब solve करेंगे पहली equation लेनी मैंने 2 lambda 1 lambda 2 को यहां ट्रांसफर कर दिया बराबर में 3 है 4 वहां लिया तो आजाएगा माइनस 1 तो एक तो यह वाली equation लेनी मैंने और एक और equation लेने थे आपन एक यह वाली equation लेने थे आपकी मर्लिये को इसी भी equation ले सकते हैं तो यह वाली equation लेना 1 4 lambda 2 को यहां ट्रांसफर कर दो प्लस का 4 lambda 2 17 by 2 को माहा लेके जाओंगा तो 17 by 2 तो यह equation होगी इनको मैं दे देता हूँ equation number 5 और इसको दे देता हूँ equation number 6 मैं कहते हैं equation number 6 को मैं 2 से multiply करोंगा तो 2 से multiply करोंगा यहां लिख लेते चलिए बीचे equation number 5 तो है 2 lambda 2 बराबर minus 1 equation 6 को मैं 2 से multiply करोंगा तो यहां हो जाएगा 2 lambda 2 2 से multiply करोंगा तो 8 lambda 2 2 से multiply करोंगा तो 17 तो आगे हम बात करता है सॉल्व कर लेगी साइन चेंज कर देते हैं माइनस आ जाएगा 2 lambda 2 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 तो यहां डाल देता हुए 2 lambda 1 minus lambda 2 lambda 2 की value होगे 2 बराबर में minus 1 चल गा है तो यहां से मैंने देगा 2 lambda 1 बराबर आजाएगा 1 यह प्लस का वाजाएगा में आजाएगा तो प्लस का 1 minus का 1 तो lambda 1 की value आजाएगी 1 by 2 तो lambda 1 की value आ रही है 1 by 2 और lambda 2 की value क्या रही है 1 sorry 2 अब यह lambda 1 और lambda 2 की value उठाता है कि आप चाहे तो equation number 3 में रख दीजे या चाहे तो equation number 4 में रख दीजे तो हमें जो square मिलेगा वो same square होगा ठीक है put value of lambda in 3 or 4 we get required equation of sphere as पहिए lambda 1 और lambda 2 की value कहीं पहीं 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 डाल देंगे तो हमें के में जाएगी required equation of sphere तो lambda 1 put value of lambda 1 or lambda 2 in 3 और 4 मैंने या तो बाद वालती कर दी यहां के लिए net put value of lambda 1 और lambda 2 in equation 3 or equation 4 by equation 3 पहीं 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 तो क्या मुदस को जाएगा तो यह वही इक्वेशन निकानना चाहते हैं और इसके इन दोनों सर्क्राइब करें और यह जो इक्वेशन वान और तू में जो सर्क्राइब थे तो यह वही इस्पेर है जिस पर ये दोनों सब के लाई परेंगे ठीक है अगर आपको ये मेरा लेक्चर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियोस को ज़्याद से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर इस क्योशन से रिलेटेड आपको कोई प्रावलम हो